Hello and welcome, this is Pawan. आज Grammar की सीरीज़ का और ख़ासकर prepositions का लास्ट लेक्चर है और आज के लेक्चर में हम बात करेंगे बी साइड और बिसाइड्स की। हालांकि मैंने प्रीपोजिशन की सीरीज़ में सारे के सारे prepositions डिस्कस नहीं किए, मैंने उतने ही किए जितने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, जितने बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे। और एक और चीज़ जो स्टार्टिंग में मुझे बतानी थी लेकिन मैंने छोड़ दी, वो आज मैं डिस्कस करूंगा। और वो ये है कि इसमें हम देखेंगे कि टाइप्स क्या होती हैं प्रीपोजिशन की, प्रीपोजिशन की कौन-कौन सी टाइप्स हैं, उनके बारे में भी आज ही हम पढ़ेंगे। लेकिन इससे पहले हम पढ़ेंगे बिसाइड और बिसाइड्स के बारे में। तो चलिए पहले शुरू करते हैं, बिसाइड और बिसाइड्स को ही पढ़ते हैं। अब हमारे सामने पिक्चर्स हैं। आप ये देखिए, जहाँ पे दो गर्ल्स हैं, ये डांस कर रही है और एग्जाम्पल है जहाँ पे रिया डांस्ड बिसाइड लिया। मैं आपको सिंपली मतलब बताऊं, बिसाइड्स का मतलब होता है क्लोज टू या नेक्स्ट। तो बिसाइड्स, बिसाइड का मतलब है जहां पे, बिसाइड का मतलब होता है क्लोज टू या नेक्स्ट। तो जिस तरह से ये डांस कर रही है, रिया डांस बिसाइड लिया, तो रिया डांस कैसे, मतलब क्या मतलब है सेंटेंस का? इसका मतलब यही है कि ये डांस कर रही है लिया के अडी, लिया के क्लोज में, लिया के नेक्स्ट में। और जिस तरह आप जे, जे इस पे फोकस कीजिए, जे बेड है जहां पे और बेड के साथ में मेज है, बेड के साथ में टेबल है। अब हमें अगर इनका कनेक्ट, इनका रिलेशन देखना हो तो जे क्या है, जे टेबल इसके क्लोज है, जे टेबल इसके नेक्स्ट टू में है। इसलिए हम जहां पे, जहां पे हम बिसाइड का यूज करेंगे, अगर कोई भी चीज जिस तरह से बेड और टेबल के बीच में जो रिलेशन है, या इनकी जो पोजीशन है, अगर इस तरह से कोई चीज की पोजीशन होगी या रिलेशन होगा, वह हम यूज करेंगे बिसाइड का। और जैसे जहां पे जे रिलेशन है तो जे क्या है, जे नेक्स्ट टू है, और क्या है, जे क्लोज टू है। लेकिन बिसाइड्स का क्या मतलब है, जहां पे एक ही एस ने इनमें डिफरेंस ला दिया, जहां पे बिसाइड है, जहां पे बिसाइड्स है, इसमें डिफरेंस क्या है, सिर्फ एस का डिफरेंस है। तो अब एस का डिफरेंस जब हो गया तो इसका क्या मतलब बना, इसके, इसका जो मतलब बना वो ये है इन एडिशन टू। बिसाइड्स का मतलब होता है इन एडिशन टू। जिस तरह से ये एक एग्जाम्पल है, what sort of music do you listen to besides jazz. Jazz क्या है, जैज एक टाइप का म्यूजिक है, एक टाइप का क्या है जे म्यूजिक है। आप सॉन्ग मान लो, एक टाइप का सॉन्ग है जे। अब क्या है कि जहां पे सेंटेंस है what sort of music do you listen to beside jazz, कि आप बिसाइड्स के इसके अलावा आप इसके अलावा, इसके एडिशन में, इसके साथ में आप कौन सा म्यूजिक अच्छा सुनना पसंद करोगे या कौन सा आपको म्यूजिक अच्छा लगेगा। तो जहां पे इसका मतलब क्या हुआ, इन एडिशन या एज वेल, ये मैंने क्लियर कर दिया। मतलब कहीं इस तरह का रिलेशन हमें दिखेगा कहीं पे क्लोज टू या नेक्स्ट का, उधर हम बिसाइड लगाएंगे। अगर कहीं इन एडिशन टू वाला मतलब हमें दिख गया कि किसी चीज़ के प्लस में या किसी चीज़ के साथ में, तो वहां हम यूज करेंगे बिसाइड्स। चलो थोड़ी एग्जांपल्स भी देखते हैं और उधर मैं आपको क्लियर करके बताता हूँ। जिस तरह से ये, जिस तरह से ये एग्जाम्पल है, besides the food the kids heartily ate the dessert, कि फूड के एडिशन में उन्होंने खाना, फूड तो खाया ही खाया, लेकिन उसके एडिशन में, उसके बिसाइड्स में, मतलब फूड के एडिशन में किड्स ने क्या, क्या किया, हार्टली एट किया डेजर्ट को। अब डेजर्ट क्या होता है, जो हम खाना खाने के बाद जो भी हम मीठा वगैरह कुछ भी खाते हैं उसको हम डेजर्ट बोलते हैं। मतलब मीठा होता है जो खाना खाने के बाद। और तो जहां पे सेंटेंस है besides the food the kids heartily ate the dessert, कि बच्चों ने खाने के साथ साथ खाने के एडिशन में डेजर्ट को भी अच्छी तरह से दिल से लाइक किया। दिल से क्या किया, हार्टली एट, खाया उन्होंने, लाइक नहीं किया, एट किया। जी क्लियर हो गया। अब बिसाइड्स मैंने बोला इन एडिशन टू इसका मतलब है, और बिसाइड का मतलब है नेक्स्ट टू या क्लोज, इसका यही मतलब है और कुछ नहीं। तो चलो नेक्स्ट देखते हैं। जहां भी यही कहानी दोबारा से रिपीट की हुई है तो मैं इसको नहीं दोहराऊंगा। अब जो चीज़ें मुझे सबसे पहले बतानी थी लेकिन मैंने नहीं बताई, वो लास्ट वाले लेक्चर के लिए मैंने छोड़ दी, तो चलो उस ये डिस्कस करेंगे। तो मैंने आपको बोला कि टाइप्स ऑफ prepositions कितनी होती हैं। अब ये जो prepositions है, मैंने बोला prepositions क्या है, प्रीपोजिशन नाउन और प्रोनाउन का रिलेशन बताती है बाकी वाले सेंटेंस के साथ, या एक नाउन का दूसरे नाउन के साथ रिलेशन बताएंगी। ये क्या है, इसकी टाइप्स क्या है। तो टाइप्स ऑफ prepositions सबसे पहले सिंपल prepositions हैं। अब सिंपल क्या होता है, आप मान लो सिंपल सिंपल वर्ड्स जिस तरह से ऑन है, एट है, अबाउट है, विद है, आफ्टर है, फॉर है, एटसेट्रा। ये हो गई बिल्कुल सिंपल prepositions. जिस तरह से वर्ड से ही पता चल रहा है कि बिल्कुल सिंपल सिंपल वर्ड्स हैं, इनको हम सिंपल prepositions बोलेंगे। अब आ गया जी डबल सॉरी कंपाउंड prepositions. इसके बाद हम देखेंगे कंपाउंड prepositions क्या है। अब कंपाउंड प्रीपोजिशन क्या होता है, इसमें मतलब टू टू वर्ड्स जो हैं वो जुड़े हुए होते हैं, दो दो वर्ड्स जुड़े हुए होते हैं, और उनका क्या होता है, ये इसमें टू टू वर्ड्स की प्रीपोजिशन होती है, जिस तरह से हमारे सामने है। अब सिंपल और कंपाउंड में फ़र्क क्या है? सिंपल में एक एक वर्ड हो गया और सॉरी कंपाउंड में टू टू वर्ड्स है। अब डबल में क्या है? डबल का मतलब तो ऐसे दिखने में या सोचने में या सुनने में ऐसे लगता है कि डबल है तो दो ही होगा, लेकिन वर्ड्स तो दो हैं, लेकिन ये बिल्कुल कंबाइन करके लिखे हुए हैं। जिस तरह से विद इन, जिस तरह से इन टू, अपान, ऑन टू। देखो हर एक हर एक हर एक वर्ड में हमें दो दो वर्ड मिलेंगे। जिस तरह से अप ऑन है, ऑन टू है, इन टू है, विद इन है, मतलब हर वर्ड में हमें टू टू वर्ड्स मिलेंगे और ये बिल्कुल ज्वाइन किए हुए हैं। लेकिन जहां पे हमें ज्वाइन किए हुए नहीं मिलेंगे, इनमें यही फर्क है। सिंपल में बिल्कुल सिंपल सिंपल, कंपाउंड में टू टू वर्ड्स मिलेंगे और डबल में वर्ड्स तो टू हैं लेकिन ये बिल्कुल यूनाइट है। अब पार्टिसिपल क्या है? अब पार्टिसिपल में हमें मिलेगा पार्टिसिपल, आप जिस तरह से हम कंटिन्यूस टेंसेस में देखते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूस हो, पास्ट हो या फ्यूचर हो, इनमें हमें क्या देखने को मिलता है? हमें ये देखने को मिलता है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है और साथ में आईएनजी लगा होता है। अगर पार्टिसिपल होगा तो इसमें लास्ट में आईएनजी होगा या ईएन होगा। मतलब जैसे कंसीडरिंग लिखा है, ड्यूरिंग लिखा है, या गिवन, या ईएन होगा जिसके लास्ट में, या आईएनजी एडिशन होगा, उसको हम पार्टिसिपल बोलते हैं। अब मैंने चार चीजें आपको क्लियर कर दी। अब टाइप्स में क्या है इसकी? जो सिंपल है वो एक ही एक वर्ड है, जो कंपाउंड है उसमें क्या है? कंपाउंड में इसमें टू टू वर्ड्स हैं, इसमें टू टू वर्ड्स हैं। और जो डबल है, अब डबल में क्या है? डबल में हमें ये देखने को मिलेगा, इसमें क्या है कि टू वर्ड्स को यूनाइट किया है, कंबाइन किया हुआ है। अगर हम पार्टिसिपल की बात करें तो पार्टिसिपल में हमें आईएनजी, जिसके लास्ट में आईएनजी हो या ईएन हो, हमें वो देखने को मिलेगा। इसके बाद लास्ट वाली मैं आपको बताऊंगा, वो जे है। अब फ्रेज में क्या है? अब फ्रेज इसमें क्या होता है? इसमें एक तो प्रीपोजिशन होती है और उसके साथ में एडिशन में वर्ड होते हैं। एक तो प्रीपोजिशन है और उसके साथ में वर्ड है, और जब दोनों मिल जाते हैं इसका मतलब कुछ और मिल जाता है, इसका मतलब कुछ और बन जाता है। मैं आपको बताता हूँ, जिस, जिसको मैंने सर्कल किया एट होम को, अगर हम इनका सेपरेटली मतलब देखें तो इसका मतलब हो गया एट का मतलब पर और होम का मतलब घर, मतलब घर पर। लेकिन जब ये as a phrase preposition use होंगे तो इसका क्या मतलब है? हम सेंटेंसेस में पढ़ते हैं जहाँ हमें सुनने को मिलता है तो हम बोलते हैं किसी को कि आप, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप जस्ट फील करो, फील एट होम। मतलब एट होम क्या हो गया? आराम से। जिस तरह से हम बोलेंगे फील एट होम, तो इसका क्या मतलब हुआ कि आप आराम से रहो। तो जब ये टू वर्ड्स जो हैं जब एक दूसरे के साथ जुड़ जाएंगे तो इनका मतलब जो है टोटली अलग हो जाएगा और ये फ्रेजेस में यूज होगा। और इन दोनों का जब आपस में मिलेंगे, ये दो या दो से ज़्यादा हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं। जिस तरह से अंडर द ब्लैंकेट है, फ्रॉम माय फादर है, इन टाइम है, विद मी है, एट होम है। अब क्या है, प्रीपोजिशन के साथ में वर्ड मिलेगा और जहाँ पे जब ये दोनों इकट्ठे होंगे, इन दोनों इकट्ठे का मतलब कुछ अलग होगा। हमने डिस्कस किया आज बिसाइड के बारे में और बिसाइड्स के बारे में, और मैंने आपको बताया जो मुझे सबसे पहले बता, बताना चाहिए था, लेकिन मैंने वो चीज़ नहीं बताई, वो मैं आज बता रहा हूँ। और आज मैंने टाइप्स बताई, टाइप्स में मैंने आपको बोला प्रीपोजिशन क्या है, मैंने बोला प्रीपोजिशन सिंपल प्रीपोजिशन क्या है, मैंने बोला आपको डबल क्या है, कंपाउंड क्या है, सिंपल क्या है, कंपाउंड क्या है, डबल क्या है, पार्टिसिपल क्या है, फ्रेज क्या है। इसमें टोटली सिंपल है, हमें प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है। अगर एक दो बार हम इसको प्रैक्टिस करेंगे तो हमें समझ आ जाएगा। तो इसके बाद हम शुरू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में टेंसेस के बारे में, क्योंकि हमारे पास पढ़ने के लिए तो और बहुत कुछ है, लेकिन मैं मुझे ऐसे फील होता है कहीं कहीं कि मुझे आपको टेंसेस भी बताने चाहिए, क्योंकि अगर मैं आगे बताऊंगा पीछे नहीं बताया तो फिर उसका कुछ मतलब नहीं बनता। तो इसलिए मैं नेक्स्ट लेक्चर से टेंसेस स्टार्ट करूंगा। और एक और बात, अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगे तो आप शेयर कीजिए, इसको लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए। आप आप लाइक कीजिए या नहीं कीजिए, लेकिन शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। चलो लेक्चर ख़त्म करता हूँ। Thank you and bye.